वेल्कम बैक इन बोटनी क्लास आज हम इस वीडियो में हैबिटेट आफ एल्गी पढ़ेंगे जो की फर्स्ट इर का ही टॉपिक है शुरू करते हैं अक्रेंस अक्रेंस या हैबिटेट का मतलब एक ही है कि कहां एल्गी पाई जाती है तो मैं आपको बता दूँ एल्गी जो है mostly aquatic होती है ज्यादा तर जल में पाई जाती है लेकिन फिर भी उसके अलावा भी और कई जगे पाई जाती है जो की हम इस आज के वीडियो में देखेंगे सबसे पहले एल्गी जो है fresh water में पाई जाती है sea water में पाई जाती है snow मतला बरफ में पाई जाती है rocks पे पाई जाती है और plant किसी और plant के उपर या उसके अंदर भी पाई जा सकती है और इसी प्रकार से animal की body पे भी एल्गी पाई जाती है on the basis of habitat हम एल्गी को तीन भागों में विभाजित तीन groups में विभाजित कर सकते हैं यह जो आपको habitat बताए है उसके हिसाब से हम एल्गी को तीन groups में विभाजित कर सकते हैं पहला group है aquatic दूसरा है terrestrial और तीसरा है unusual habitat जो की असाधरन करेंस जो एल्गी की पाई जाती है उसके बारे में भी हम इस वीडियो में बात करेंगे तो शुरू करते हैं सबसे पहले fresh water algae जो है वो कहाँ पाई जाती है और किस प्रकार से पाई जाती है और क्या उसके उधारन होते हैं तो fresh water algae के अंदर fresh water algae ponds के अंदर, lakes के अंदर, pools में, rivers में मतलब नदी है, आपका जो जलाशे हैं, आपके जो pools बनेवे होते हैं, कुछ उनके अंदर और rivers जो है, नदी के अंदर, इनके अंदर पाई जाती है algae's जो कि fresh water कहलाती है अब उनके अंदर भी दो प्रकार की algae पाई जा सकती है एक तो stagnant water algae और दूसरी running water algae stagnant water algae से मतलब है, जो पाई रुका हुआ होता है, जैसे कि किसी pond के अंदर पाई है वो रुका हुआ पाई है, लेकिन अगर river की हम बात करते हैं, तो नदी बहती हुई होती है तो running water है वहाँ पर, तो stagnant जो water है, जो pool में पाई पाई जाता है जो लेक में पाई पाई जाता है, वो है, क्लमाइडो मुनाज है, जैसे वॉल्वॉक्स है, स्पाईरो गयरा है ये सारी algies जो है, वो आपकी stagnant water algae है, जैसे कि एक चितर आप यहाँ पर देख रहे हैं और इस ठितर में आप देखेंगे, ये जो algae है, ये unicellular algae आपको दिखाई दे रहे है और ये algae क्लमाइडो मुनाज है, जो की unicellular green algae आप देख रहे है वॉल्वॉक्स जो है, वो भी chlorophyta का ही member है, जिसको की हम detail में आगे पढ़ेंगे भी वो भी आपके stagnant algae का ही part है, stagnant algae के अंदर ही भुआती है running algae की अगर बात करते हैं, तो kara है, eulothrix है, cladophora है इसमें से जो kara algae है, वो भी हम detail में हमारे course में है, वो पढ़ेंगे wall walks हम पढ़ेंगे, kara हम पढ़ेंगे अब आते हैं marine algae की बात करते हैं, marine algae मतलब खारे पानी वाली algae तो खारे पानी वाली algae जो है, वो तलाब में आपको मिलेगी sea water के अंदर आपको मिलेगी, और sea water जो है, समुद्र में मिलेगी sea water जो है, उसके अंदर आपको जो algies मिलती है, उसमें basically के लिए एक्टोकार्पस है सरगासम है फ्यूकस है और फ्यूफाइसी के मैंबर्स हैं ये सारे फिर पॉलिस आइफोनिया है जो कि रूड़ोफाइसी का मैंबर है ये एलगीज आपको मेराइन वाटर के अंदर या समुद्री के पानी में मिलती है इसमें भी हम फ्यूफाइसी का मैंबर वो हम पढ़ेंगे फिर आपका पॉलिस आइफोनिया हमारे कोर्स में है वो भी हम पढ़ेंगे तो इस प्रकार से ये डिफरेंट एलगी जो है आपको अलग अलग जगहें पर मिलती है और यही अकरेंस है कि कहां कहां पर किस प्रकार की एलगी पा टेरिस्ट्रियल से मतलब होता है जो कि पानी में नहीं है पानी के बाहर है जमीन पर है उस प्रकार की एलगी जो है वह टेरिस्ट्रियल एलगी कहलाती है तो यह टेरिस्ट्रियल एलगी जो है रॉक्स पे मिल सकती है आपको सॉइल में मिल सकती है लॉग्स पे जो लखडी क कहा जाता है जो कि soil पर मिलती है soil की surface पर मिलती है उपरी सतह पर अगर कोई algae मिल रही है तो then it is known as sapphophyte उसमें example है आपका वाउचेरिया बोट्राइकियम और फ्रिशेला जैसे कि आप चितर में देख रहे हैं यह जो नीचे चितर है यह वाउचेरिया का चितर है यह भी आपके course में detail में हमें पढ़ना है और हम पढ़ेंगे इसको तो इस प्रकार का चितर है इसका और यह soil के अंदर पाई जाती है उसी प्रकार से cryptophytes, cryptophytes वो algae है जो soil के अंदर पाई जाती है जैसे कि naustock है एना भी ना है तो इसमें आप आप नौस्टॉक पढ़ेंगे detail में यह blue-green algae और नॉस्टॉक का आप चित्र देखें, यह जो beaded structure आपको दिखाई दे रहा है, मोती की माला होती है, उसी प्रकार से यहां पर यह इस प्रकार का नॉस्टॉक का structure आप देख सकते हैं, फिर आता है rocks and logs found on the tree trunk and moist walls, moist walls पे और tree trunk पे आपको यह मिलती है यह जो दिवारे हैं उन पे या फिर आपको तने पे भी प्लांट के तने पे भी यह पाई जाती है जैसे कि example है इसमें प्रोटो कोकस एन स्काइटो नीमा यह स्काइटो नीमा का उधारन है स्काइटो नीमा में यहां पर algae जो है यह स्काइटो नीमा है यहां उधारन है rocks और logs का तो आप देख सकते हो इसका structure इस प्रकार का है तो basically जलिये होती है aquatic होती है लेकिन कुछ terrestrial algae भी होती है वो मैंने पर बताई हैं अब आते हैं unusual habitats की unusual habitat के अंदर algae जो है वह किस प्रकार से आपको दिखेगी कौन सी algae मिलती है और क्या-क्या उनके नाम हो सकते हैं और क्या unusual habitat हो सकता है जहां पर वो पाई जाती है तो पहला habitat है hellofytic algae pow addict say ही मतलब होता है ऐसा plant जोकी salt जहां पर ज़्यादा हो वहाँ मिलता हो जो salt lakes है वहाँ पर भी algae पाई जाती है जैसे की dunolella तो आपने राजस्तान में देखा होगा सांबर Lake का नाम सुना होगा तो वहाँ पर ये dunolella algae काफी मातरा में पाई जाती है कि यह salt lakes के इसका habitat ही sod lake है दूसरा आता है epiphytic algae found on larger algae epiphyte से मतलब होता है epi से मतलब होता है उपर fight से मतलब होता है plant से तो इसका मतलब ऐसी algae जो कि किसी और plant के उपर पाई जाए उसको हम कहते हैं epiphytic algae तो larger algae इस पर पाई जा सकती है या किसी bryophyte पे भी लगी हो सकती है या फिर किसी angiosperms में भी लगी हुई होती है जैसे कि उधारन के लिए udogonium एक algae है जो कि जिसमें कि microsporas are attached to the larger algae of cladophora and voucheria udogonium microspora जो algae है ये attached रहती है large species से कौन से large species? cladophora जो है large species है उससे attached रहती है वाउचेरिया ये आपको बताया है जितर में वो उसकी ही बारे में बात हो रही है cladophora की बारे में बात हो रही है epizoic algae epizoic जो algae है epi means उपर zoic मतलब animal के उपर तो ऐसी algae जो कि animal के उपर पाई जाए वो algae epizoic algae कहलाती है जैसे कि snails के उपर fishes के उपर, tortoise के उपर अगर कोई algae उनके epidermal पाट पे मिल रही है then it is known as epizoic जैसे कि cladophora crispata ये ग्रो करती है snails के उपर चौथा आते हैं हम endozoic algae endo means under zoic मतलब animal epizoic तो animal के उपर था endozoic मतलब animal के अंदर से अंदर की बात करी जा रही है found in the tissue of the animals example है zoo chlorella found in hydra wilderness zoo chlorella एक algae है और hydra wilderness के उपर ये animal है animal kingdom में पढ़ेंगे आप hydra wilderness hydra wilderness पे zoo chlorella आपको उसके अंदर hydra wilderness के अंदर पाई जाती है इसलिए ये endozoic कहलाती है अब आते हैं next continuity में ही कि और इस प्रकार के जो unusual habitats हैं वो कौन-कौन से हैं यहां पर मैं एक चीज आपको बताना चाहूंगी कि ये unusual habitats के अंदर कई भार उधारन के रूप में प्रशन पूछे जाते हैं छोटे प्रशन आपसे पूछे जाते हैं आपका जो प्रशन बत्र आता है उसमें पांच प्रशन होते हैं पांच प्रशनों में से जो पहला प्रशन है वह अनिवारे होता है और उस प्रशन के 20 भाग होते हैं 20 छोटे छोटे प्रशन उसमें पूछे जाते हैं तो वो जो 20 प्रशन पूछे जाते हैं वो सब एक-एक नंबर के प्रशन होते हैं उनमें छोटे प्रशन है और एक एक सेंटेंस या एक शब्द में आपको उतर देना होता है तो वहाँ पर ये इस प्रकार के प्रशन आते हैं तो इसलिए आप इसको ध्यान से पढ़िए भी गा और इसको याद भी रखिएगा पाँचवाँ जैसे है इसमें Symbiotic Algae Association with Fungi, Bryophyte and Gymnospombs Symbiotic Algae से क्या तातपर है Symbiotic Algae से तातपर ही है कि ऐसी Algae जो की Mutual Association करती है दूसरे किसी प्लांट के साथ में और जिसमें दोनों ही प्लांट पार्ट जो हैं वो लाभानवित होते हैं मान लीजे, Algae ने Fungi के साथ में Association किया जिसमें की Algae को भी लाभ है और Fungi को भी लाभ है या Algae ने Bryophyte के साथ Association किया या Gymnospombs के साथ Association किया और दोनों ही प्लांट ग्रूप में जो पार्ट्स हैं दोनों ही पार्टनर्स जो हैं उनको लाभ हो रहा है तो इस प्रकार का जो Association है वह Symbiotic Association कहलाता है जैसे की Lichen जो कि आपके कोर्स में भी है आप पढ़ेंगे डिटेल में भी Lichen जो है क्या है? Association है किसका Algae और Fungi का जिसमें एक पार्ट Algae होगी और एक पार्ट Fungi होगा और दोनों मिला के एक प्लांट ग्रूप बना रहे हैं हो सकता है उसी प्रकार से Fungal Component है जैसे की Corilla, Dictonium ये है Fungal Component तो इस प्रकार का Association जो है वहाँ Lichen कहलाता है दूसरा इसमें हमने बताया है आपको Algal Association with Bryophyte कि कई Bryophyte भी ऐसे हो सकते हैं जिनके अंदर की ये ब्रांट ग्रूप है आप पढ़के आए होंगे 11-12 के अंदर हम यहाँ पर भी पढ़ेंगे तो ये जो प्लांट ग्रूप है Bryophyte इसमें भी Algae का Association देखा गया है जिसमें की Nostock और Anabina जैसी Algae जो हैं वहाँ Anthoceros एक Bryophyte है उसके Thalus में होती हैं अब जब आप TS काटके देखते हैं प्रायोफाइट का आप section cutting करते हैं तो आप आते हैं कि उसमें कई cavities हैं उन cavities के अंदर आपको Nostock और Anabina जैसी Algae देखती हैं तो ये आपका Nostock वाली Algae है जिसके अंदर की आप ये देख सकते हो इसको Anthoceros के Thalus में तीसरा आता है Algae Association with Gymnosperm Gymnosperm जो है आप इस बार अभी आपको Gymnosperm डेटेल में नहीं पढ़ना है आप अगली क्लास में पढ़ेंगे Gymnosperm लेकिन ये Association आपको याद रखना है कि Gymnosperm में Psychus एक Gymnosperm है जिसके अंदर की Anabina Algae Associated रहती है किस प्रकार से Associated रहती है कि Psychus के अंदर दो प्रकार की Root पाई जाती है एक होती है Normal Root और दूसरी होती है Coraloid Root तो जो Coraloid Root है इसमें Cortex का जो Reason है उस Cortex Reason के अंदर एक Layer पाई जाती है या एक Zone पाई जाती है Algae Zone इस Algae Zone में आप यहाँ पर देख रहे होंगे यह पुरा Cellular Diagram है इसमें यह जो Zone है यह वाली जो Zone देख रहे हैं आप इस Zone के अंदर यह Algae इसके अंदर दिख रही है हमें तो यह Algae जो है इस Zone में पाई जाती है और Associated रहती है एक तरीके से Cycus की Root के साथ और Algae जो पाई जाती है वो कौन सी है एना भी ना है अब आते हैं हम Next पे यह है Cryophytic Algae Cryophytic Algae से मतलब है ऐसी Algae जो की Snow में ग्रो करती हो बर्फ के अंदर आपको अगर कोई Algae मिलती है तो then it is known as Cryophytic Algae उधारन की तोर पे Alpine और Arctic Mountains जो होते हैं वो पूरे के पूरे Red हो जाते हैं Due to the growth of Hematococcus Nivellus अब यह प्रशन भी कई बार पूछा जाता है जो उपर मैंने आपको पॉइंट होता है Symbiotic Algae वो तीनों ही उसके पॉइंट Lycan, Cryophyte वाला और Gymnospom वाला Important है उसमें से प्रशन आते हैं उसी प्रकार से Cryophytic Algae में भी प्रशन आ जाता है कि आपको जो बरफ है वो लाल रंग की दिखाई देती है किसकी growth के कारण आपको बरफ का रंग लाल दिखाई देता है तो growth किसके कारण Algae के कारण उसका नाम बताईए तो Algae का जो नाम है वो है Hematococcus Nivellis जो कि आपको ध्यान रखना है Next हम चलते हैं इसके अंदर Letho Phytic Algae Letho से मतलब होता है Rocks से या पत्थर से तो moist जो rocks हैं उस पे grow करने वाली जो Algae हैं उनको हम कहते हैं Letho Phytic Algae उसका एक्जामपल है जैसे Nostock, Rivaleria ये सब Letho Phytic Algae है आठमा पॉइंट है Parasitic Algae ये भी important है प्रश्नी की द्रश्टी से ये भी पूछा जाता है Parasitic Algae क्योंकि Algae अभी मैंने आपको जो पिछला वीडियो बताया था उस पिछले वीडियो में हेटरोट्रोफिक होती है और वो अपना भोजन प्राप्त करने के लिए या तो Parasite की तरह रहती है या फिर Saprophytic होती है लेकिन यहाँ पर कुछ exceptions है कुछ Algae भी ऐसी होती है जो कि Parasite की तरह रहती है जो कि बहुत कम है इसलिए बच्चे confused होते है और यह प्रेशन बहुत बार पूछा जाता है कि Parasitic Algae नाम नहीं बताते हैं वो Parasitic Algae वो पूछते हैं आपको कॉफी या टी प्लांट पे जो Red Rust Disease होती है वो किसके द्वारा होती है तो जब आप Rust Disease पढ़ते हैं जनरली रस्ट डिजीजेज फंजाई के द्वारा होती है तो इसलिए आप confused होते हैं और आप सोचते हैं यह फंजाई है लेकिन आपको मैं यह बता दूँ कि यह Parasitic Algae है जो कि प्लांट पे ग्रो करती है यह Spots आप जो देख रहे हैं यह Parasitic Algae से हुए है Cephalerose Viruses Cephalerose Viruses इस Algae का नाम है जो कि Parasitic है और आपको याद रखना है क्योंकि यह भी प्रश्न के रूप में आपको आता है बहुत बार एक्जाईम में पूछा गया है फिर आते हैं हम Thermophytic Algae पे यह Thermo से मतलब होता है Temperature से जो Algae Hot Springs में पाई जाती है मतलब जो कि High Temperature पे भी Algae सर्वाइव करती है वो Thermophytic Algae कहलाती है इसमें एक्जामपल है आपका Oscillatoria Brevis या Heplosiphone Legnosum तो Oscillatoria Brevis और Heplosiphone Legnosum जो हैं वो Unusual Habitat में जैसे कि Thermal जहांपर की गरम पानी के जलाशे होते हैं वहां पाई जाती है Thank you so much आशा करती हूँ आपको ये Habitat वाला पार्ट समझ में आया होगा और आप इसको बुक से भी पढ़िए नहीं समझ में आता है तो आप मुझसे पूछ भी सकते हैं कमेंट बॉक्स में लिखके भी पूछ सकते हैं नहीं तो WhatsApp मुझे करिए और मैं आपको और जो भी विस्त्रित जान करिए इसके बारे में वह दे दूंगी बहत बहत दन्यवाद